तो पिछले एपिसोड में डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल के मास्टर को पता चला था कि उनके एंसेस्टर की मौत हो गई है, लेकिन उसी वक्त सिंगयुन भी अपने लोगों के साथ में वहां पर आ गया था और वहीं पर उन दोनों को भी मार दिया था। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सिंगयुन अपने लोगों के साथ में मीटिंग कर रहा है, जहां पर वो सभी से बताता है कि लिन युआनली और गु सुआनफेंग की मौत की खबर बहुत ही जल्द पूरे डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल में फैल जाएगी, जिसके बाद इस खबर से बनने वाले सिचुएशन का हम बहुत अच्छे तरीके से फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि अब इस तरीके से उन दोनों सेक्ट के हिस्से पर कब्जा करना बहुत ही ज्यादा आसान होगा। इसीलिए सिंगयुन अब इन सभी को इसके लिए रेडी हो जाने के लिए कहता है। तब उसकी यह बात सुनकर वुजिंग उसे कहता है कि फाइनली लिन युआनली और गु सुआनफेंग की मौत हो गई है, जिसके वजह से काउंटर अटैक करने का यह सबसे अच्छा समय है। जिस पर सिंगयुन कहता है कि हम डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल के डोमेन पर ऑफिशियली कब्जा करेंगे, इसीलिए इसके लिए हमें बहुत अच्छे से तैयारी करनी होगी। और इसके बाद वो इसकी शुरुआत कर देने के लिए भी कहता है। इसी के साथ वो इनसे कहता है कि अगर हमें बाकी बचे हुए डोमेन के ऊपर भी कब्जा करना है तब इसके लिए हमें सभी गैर जरूरी झगड़ों से बचना होगा। और इसके अलावा दूसरी सबसे जरूरी बात यह है कि डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल के स्टूडेंट बहुत ही खतरनाक और धूर्त हैं, जिसके वजह से अगर उनके मन में थोड़ी सी भी बदला लेने की भावना हो तब इसके लिए वो वांजियान पवेलियन को चुपके से टारगेट करेंगे। इसीलिए हम देखते हैं कि सिंगयुन सबसे पहले इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाना चाहता है, जिसके बाद वो इन सभी से कहता है कि कल से ही इसके बारे में तुम सभी एक्शन लेना शुरू कर दो और उन सभी लोगों को मार दो जो कि इसके बारे में भी सोचना चाहते हैं, क्योंकि अगर ये ऐसे लोगों को जिंदा रखेंगे तब इसके वजह से आने वाले समय में इनको बहुत बड़े प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। तभी इसके इस बात को सुनकर लेफान कहने लगता है कि मास्टर आपकी बात पूरी तरह से सही है, लेकिन इसके बारे में आपको चिंता करने की कोई भी जरूरत नहीं है। और इसलिए लुफान कहता है कि आप इसकी जिम्मेदारी हमें दे दीजिए। इसके बाद हम देखते हैं कि लूलिंग भी इसके लिए मान गया है और फिर वो सिंगयुन से कहता है कि मैं भी इसमें मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि इस तरह से ये दोनों एक साथ मिलकर उन सभी बुरी पावर को खत्म कर देंगे जो कि आने वाले समय में वानजियान पवेलियन के साथ साजिश करना चाहते हैं। लेकिन इसी के साथ हम देखते हैं कि लूलिंग अपने साथ में और भी स्टूडेंट को ले जाना चाहता है ताकि इसके वजह से उनकी कॉम्बैट एबिलिटी भी इम्प्रूव हो जाएगी। अब इसके इस बात को सुनकर सिंगयुन भी इसके लिए मान जाता है और फिर वो इस काम की जिम्मेदारी इनको दे देता है। अब हम देखते हैं कि इसकी यह बात सुनकर दोनों यहाँ से जाने लगते हैं, लेकिन तभी सिंगयुन अनाउंस करता है कि डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल का विशाल एरिया भी वानजियान पवेलियन का हो जाएगा। इसीलिए सिंगयुन क्रिमिनल लॉ और उसके सभी स्टूडेंट को पूरे 36 स्टेट के अंदर फैला देना चाहता है, ताकि इसके वजह से चारों तरफ शांति बनाई जा सके। इसके बाद हम देखते हैं कि सिंगयुन इस काम की जिम्मेदारी लिन फेंग को दे देता है। अब इसके इस बात को सुनते ही लिन फेंग इसके सामने आ जाता है और फिर सिंगयुन से कहता है कि आप इसकी जिम्मेदारी क्रिमिनल लॉ के ऊपर छोड़ दीजिए, क्योंकि मैं इस मैटर को बहुत ही अच्छे तरीके से हैंडल कर दूंगा। लेकिन हम देखते हैं कि वुजिंग लिन फेंग को इसके लिए अकेले नहीं जाने देना चाहता, क्योंकि ऐसे सिचुएशन में यहाँ चारों तरफ कंफ्यूजन फैली हुई है। इसीलिए वो सिंगयुन से कहता है कि इसकी जिम्मेदारी केवल क्रिमिनल लॉ के ऊपर नहीं छोड़ी जा सकती, क्योंकि मुझे डर है कि वो अकेले अपने पावर का यूज करके इस मैटर से छुटकारा नहीं पा पाएंगे। इसके बाद वुजिंग सिंगयुन से कहता है कि ऐसे मैटर को सॉल्व करना मुझे बहुत अच्छे से आता है, जिसके वजह से वह भी लिन फेंग के साथ में जाना चाहता था। तब इसके इस बात को सुनकर सिंगयुन इन सभी को अपने सबसे आखिरी और जरूरी बात के बारे में बताता है और फिर इनसे कहता है कि हम अपने पूरे 36 स्टेट में अपने पूरे आर्मी को भी फैलाएंगे, क्योंकि असल में सिंगयुन हर जगह पर वानजियान पवेलियन के एक ब्रांच को स्टैब्लिश करना चाहता है, ताकि इसके वजह से अलग अलग रिसोर्स को बहुत ही अच्छे तरीके सर्कुलेट किया जा सके। तभी इसकी यह बात सुनकर मिस सिया सिंगयुन से कहती है कि आप इसकी जिम्मेदारी इंटरनल अफेयर डिवीजन के ऊपर छोड़ दीजिए। अब इसके इस बात को सुनकर सिंगयुन भी इसके लिए मान जाता है और इसी के साथ वो कहता है कि मिस यन भी तुम्हारे साथ में जाएगी। इसके बाद अगले सीन में हम देखते हैं कि सिंगयुन एल्डर मो के साथ में बैठा होता है, जहां पर हम देखते हैं कि एल्डर मो को भी पता चल गया था कि सभी स्वॉर्ड स्लेव को ब्लैक होल की मदद से रिफाइन किया गया था, जिस बात के लिए एल्डर मो सिंगयुन की तारीफ करता है, क्योंकि इसके वजह से इनकी ताकत दो गुना बढ़ गई थी। जिस पर सिंगयुन एल्डर मो से कहता है कि फॉर्चुनेटली डलाउ गोल्डन सेक्ट और सेंसियाओ हॉल में बहुत ही कीमती ट्रेजर थे, नहीं तो अगर वे नहीं होते तो इसके बिना यह सब इतना स्मूथली नहीं हो पाता और फिर इतने आसानी से हम उन दोनों मास्टर को नहीं हरा पाते। लेकिन तभी इसी बीच एल्डर मो सिंगयुन से पूछता है कि तुम जिनसियाओ माउंटेन से जो दो व्हाइट जेड स्केलेटन को लेकर आए थे, आखिरकार तुम उनके साथ में क्या कर रहे हो? तब इसके इस बात को सुनकर सिंगयुन अपनी चुटकी बजाता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि यहाँ पर एक स्केलेटन आ जाता है और फिर वो एल्डर मो से कहता है कि मार्शल एम्परर इल्म के हाफ स्टेप के कल्टीवेशन वाले आदमी के कंकाल में असल में हेवन और अर्थ का will power होता है, जिसके वजह से केवल स्पिरिचुअल फॉर्मेशन और स्पिरिचुअल पावर का यूज करके इनको विनाश करना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट है। जिसके बाद एल्डर मो सिंगयुन से कहता है कि मैं इसके बारे में सबसे ज्यादा इंटरेस्टेड हूँ कि आखिर तुमने इंपीरियल वेपन को अचानक से क्यों फोर्स किया। तब इसके इस बात को सुनकर सिंगयुन थोड़ा सा मुस्कुराता है और फिर वो एल्डर मो से कहता है कि मैं जब अपने दोनों इंपीरियल आर्टिफैक्ट को रिफाइन करने में कामयाब हो जाऊंगा, उसके बाद आपको इसके पीछे के वजह के बारे में अपने आप ही पता चल जाएगा। लेकिन हम देखते हैं कि एल्डर मो को अभी भी उसकी कोई बात समझ में नहीं आ रही थी।
लेकिन तभी हम देखते हैं कि अचानक से यहाँ पर कोई पावर एक्टिवेट हो जाती है, जिसे देख एल्डर मो कहते हैं कि ये लोग तो सच में काफी मेहनत कर रहे हैं, क्योंकि असल में फोर इमेज और थ्री टैलेंट सेवन स्टार कंडेंसेशन है, जिसके वजह से केवल कुछ ही समय में इनकी ताकत बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगी और इसी के साथ मार्शल एम्परर रिल्म में एंटर करने का चांस भी मिल जाएगा। लेकिन तभी सिंगयुन एल्डर मो से कहता है कि अब हमें यहाँ से चलना चाहिए, जिसके बाद एल्डर मो उसके साथ में यहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि सिंगयुन के सातों स्टूडेंट मिलकर अपने फॉर्मेशन को बनाने की प्रैक्टिस कर रहे थे, जिसके दौरान हम देखते हैं कि वे सभी एक एक करके अपने मार्शल सोल को भी एक्टिवेट कर लेते हैं, जो कि देखने में बहुत ही ज्यादा शानदार लग रहा था। इसके बाद ये सभी जैसे ही अपने अपने पावर को एक साथ में कंबाइन कर देते हैं, तब हम देखते हैं कि इसके वजह से फॉर्मेशन की पावर और भी ज्यादा बढ़ गई थी और अब इतने खतरनाक पावर को देख बाकी लोग भी यहाँ पर हैरान हो गए थे। लेकिन अब इसके कुछ समय के बाद इनकी प्रैक्टिस खत्म हो जाती है, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये सभी वापस सिंगयुन के पास में आ जाते हैं, जिनको देख सिंगयुन कहता है कि तुम सभी की आज की प्रैक्टिस खत्म होती है, लेकिन ऐसा करने के वजह से तुम सभी जरूर ही बहुत ज्यादा थक गए होगे। इसीलिए सिंगयुन इन सभी से कहता है कि तुम सभी को अब यहाँ से जाना चाहिए, क्योंकि इस प्रैक्टिस के बाद तुम सभी का आराम करना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। लेकिन हम देखते हैं कि सिंगयुन क्वान्यू के साथ अकेले में कोई बात करना चाहता था, जिसके वजह से वो उसके अलावा सभी को यहाँ से जाने के लिए बोल देता है। अब इसके वजह से हम देखते हैं कि क्वान्यू इस बात से थोड़ी चिंतित हो गई थी और फिर वो सिंगयुन से कहती है कि क्या मुझसे कोई गलती हो गई है। लेकिन इस पर सिंगयुन कहता है कि नाइन लेवल वाले फेरी फॉक्स मार्शल स्पिरिट के साथ में तुम बहुत ही अच्छे से कंबाइन हो गई हो, जिसके बारे में जानकर क्वान्यू भी थोड़ी सी हैरान हो जाती है। और इसके बाद हम देखते हैं कि वो इसके बारे में दिखाने के लिए अपने फॉक्स मार्शल स्पिरिट को बाहर निकाल लेती है, जो कि बाहर आने के बाद इन दोनों के चारों तरफ घूमना शुरू कर देती है। लेकिन फिर कुछ समय के बाद क्वान्यू इसे अपनी बॉडी में वापस खींच लेती है और सिंगयुन क्वान्यू से कहता है कि अगर nine tail fairy fox martial spirit की प्रैक्टिस अगर एक बार कंप्लीट हो जाए तब उसके बाद तुम मार्शल आर्ट के चोटी पर पहुंच जाओगी। लेकिन इसी के साथ सिंगयुन उससे यह भी कहता है कि मैंने यानसियांग बॉर्डर के पास में नोटिस किया था, जहां पर मैंने देखा था कि तुम्हारी ताकत भी बहुत ही अच्छे से इम्प्रूव हो गई है, लेकिन फिर भी ब्रेथ अभी भी अनस्टेबल है और इसके अलावा यह फेरी ब्रेथ के कण के साथ में मिक्स भी है, जिसका मतलब है कि तुमने nine tail fairy fox martial spirit को जबरदस्ती कंबाइन किया था और इसके अलावा तुमने मार्शल आर्ट के इनहेरिटेंस को भी प्रैक्टिस किया है। जिसके बाद वो क्वान्यू से पूछता है कि क्या मेरी बात सही है। अब हम देखते हैं कि क्वान्यू भी अपने इस बात को नहीं छुपा पाती, और वो सिंगयुन के सामने अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लेती है। इसी के साथ हम देखते हैं कि वो अपने इस गलती के लिए पनिशमेंट के लिए भी रेडी है, जिस पर सिंगयुन क्वानयू से कहता है कि हम कल्टीवेशन के रास्ते में हर एक स्टेप के ऊपर बहुत ही अच्छा ध्यान देते हैं, जिसके वजह से अब इसके लिए तुम्हें पहाड़ियों का सामना करना होगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि इस तरीके से तुम अपनी मिस्टेक को सुधार लो। तब इसके इस बात को सुनकर क्वानयू कहती है कि मैं इसके बारे में बहुत अच्छे से जानती हूँ। इसके बाद सिंगयुन क्वानयू से पूछता है कि क्या तुम और भी किसी चीज के बारे में बात करना चाहती हो। तब क्वानयू से कहती है कि मिजू फैमिली के ancestors nine tailed fairy fox martial spirit मुझे देने के लिए इसके खुशबू को दूसरों के पास में दे दिया, जिस पर सिंगयुन क्वानयू से पूछता है कि आखिर तुम्हारे कहने का मतलब क्या है। तब इस पर क्वानयू सिंगयुन से बताती है कि प्रैक्टिस करते समय मुझे कुछ ब्लरी फिगर दिखाई देते थे जो कि तबाही से बाहर आने के लिए लगातार अपनी कोशिश कर रहे थे, लेकिन आखिरकार काफी कोशिश करने के बाद भी वो उसमें से बाहर नहीं आ पाए। इसीलिए इस बात के वजह से क्वानयू को इसके बारे में बहुत ज्यादा चिंता होने लगी, इसीलिए उसने इसे अचानक से कल्टीवेट करने और मार्शल आर्ट को इनहेरिट करने का कोशिश किया था। अब इसके बारे में जानकर सिंगयुन भी इसके बारे में सोचने लगता है और फिर वो कहने लगता है कि Kuan Yu nine tailed fairy fox martial spirit के साथ में कंबाइन हो गई है, जबकि लियूसिया नाइन कोल्ड वेंस को पजेस करती है, जिसके वजह से जरूर ही डार्क में एक फीलिंग आएगी और इसका मतलब यह भी है कि फ्रेग्रेंस यानी कि खुशबू सच में खतरनाक है। इसके बाद सिंगयुन क्वानयू से कहता है कि तुम अभी भी उतना ज्यादा बुद्धिमान नहीं हो, जिसके वजह से तुम मार्शल आर्ट को कल्टीवेट और इनहेरिट नहीं कर सकती। इसी के साथ वो उसे यह भी कहता है कि तुम्हें जो ब्लरी फिगर दिखाई देते हैं उसके ऊपर तुम्हें बहुत ज्यादा अटेंशन देने की कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि इसके वजह से तुम्हारे कल्टीवेशन के ऊपर बहुत ज्यादा गहरा असर पड़ेगा। और इसी के साथ वो उससे पूछता है कि क्या तुम्हें अपनी ब्लरी फिगर में कोई डार्क और मिस्टीरियस गुफा दिखाई देती है जो कि आइस और कोल्ड से भरी हुई हो। लेकिन क्वानियो सिंगयुन से बताती है कि उसने ऐसा विजन कभी भी नहीं देखा। लेकिन तभी अचानक से लुफान भी भागते हुए सिंगयुन के पास में आता है और वो इसे बताता है कि माउंटेन गेट के बाहर हमें एक आदमी मिला जो कि बार बार कह रहा है कि वो आपका कोई पुराना मित्र है जो कि आपसे मिलना चाहता है। अब इसके बारे में जानकर सिंगयुन भी इसके बारे में सोचने लगता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि लुफान सिंगयुन को कोई चीज दिखाता है, क्योंकि यह चीज उसे वही आदमी ने दिया था जो कि सिंगयुन से मिलना चाहता है। लेकिन अब इसे देखते ही सिंगयुन इसे पहचान जाता है और फिर वो कहता है कि यह तो वही है, जिसके बाद एपिसोड यहीं पर एंड हो जाता है। लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो भी जरूर देख लेना और कमेंट करके बताना कि आज का एक्सप्लेनेशन आपको कैसा लगा।